हे गाइस, देखो आज हम डिस्कस करेंगे Market में लगभग जो है कुछ स्मॉल कैप स्टॉक के बारे में, वो भी आईटी सेक्टर के बारे में। सही है, आईटी सेक्टर बहुत अच्छे स्टॉक्स होते हैं और काफ़ी बड़ा मुनाफा निकाल के देते हैं। सबसे पहले तो निफ्टी का हाल चाल अगर हम देख ले तो आज के डेट में अगर आप देखोगे तो लगभग Market जैसे ही ओपन हुआ था थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली, लेकिन उसके बाद Market जो है धीरे धीरे ऊपर ही जाने की कोशिश किया था। हालांकि यस्टरडे अगर देखते हो तो यस्टरडे Market में बाजार ऊपर से ही ओपन हुआ था और फिर धीरे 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 नीचे जाने की कोशिश किया था, मतलब ओपन प्लस में हुआ था, धीरे धीरे नेगेटिव जाने की कोशिश कर रहा था। लेकिन आज के बाजार में जो मोमेंटम बना है small cap mid cap stock में काफ़ी अच्छा मोमेंटम बना है। हालांकि Market ग्रीन था, प्लस में था, लेकिन फिर भी जो स्मॉल कैप मिड कैप वाले स्टॉक थे बहुत ज़्यादा पिट रहे थे, बहुत ही ज़्यादा पिट रहे थे। लेकिन आजकल के डेट में स्टॉक जो है सभी वापस आते जा रहे हैं यहाँ पर। और एक ऐसी कंपनी जहाँ पर लगभग सभी कुछ जो है आपको मतलब काफ़ी अच्छा देखने को मिला। यहाँ पर अगर आप देखना स्टार्ट करोगे तो यहाँ पर देख सकते हैं इंट्रिंसिक वैल्यू आपको बताया जा रहा है, current price is less than the intrinsic value. जो करंट प्राइस है ना वो इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे है, मतलब बहुत अच्छी चीज़ है भाई। ऊपर से यहाँ पर देख सकते हैं एफडी रेट से भी ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न निकाल के दे रहा है, वो भी सही चीज़ है। डिविडेंड यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी आपको डिविडेंड काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के निकाल के दे रहा है, मतलब डिविडेंड भी बहुत अच्छी चीज़ होती है। एंट्री पॉइंट अगर आप देखना चाहते हो, क्या आप इस कंपनी में एंट्री लेना चाहते हो, तो कंपनी बता रही है good time to consider as a stock is not in overbought zone. Stock अगर आप ओवर वैल्यूड स्टॉक में पैसे डालते हो तो भाई आपको ज़्यादा ज़्यादा नुकसान देखने को मिल सकता है और कभी भी बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। लेकिन अच्छे स्टॉक्स में यहाँ पर देख सकते हैं कि लगभग अगर जो स्टॉक ओवर ओवरबॉट जोन में नहीं है, अगर वो अगर आप खरीदते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट होने का चांसेस है। यहाँ पर देख सकते हो कंपनी में कोई भी रेड फ्लैग देखने को नहीं मिल रहा है, कोई भी सेबी का यहाँ पर जाँच नहीं है, मतलब कंपनी को पूरी तरीके से क्लीन चिट मिल चुका है। यहाँ पर कंपनी पूरा क्लीन है। और इनके जो कॉम्पिटिटर हैं, कॉम्पिटिटर आईटी सेक्टर की कंपनी की बात कर लेते हैं, तो इनके सारे कॉम्पिटिटर ने काफ़ी मतलब बहुत अच्छा रिटर्न दिया, काफ़ी मैं क्या ही बोलूँ। यहाँ पर एक साल का रिटर्न अगर आप देख सकते हो तो लगभग बताया जा रहा है वन फोर्टी फोर परसेंट का, मतलब पैसा डबल से भी ज़्यादा है। यहाँ पर देख लीजिए फोर्टी फाइव परसेंट का ज़्यादा, परसेंट का रिटर्न क्या चाहिए भाई। और, और ऊपर से देख सकते हैं लगभग यहाँ पर देख सकते हो साढ़े तीन सौ परसेंट का रिटर्न, मतलब बहुत ही अच्छा। लॉस शायद ही किसी ने दिया, आप देख लो यहाँ पर जो आपको बताया है शायद ही किसी ने यहाँ पर लॉस देने की कोशिश की है, यहाँ पर देख लो। और जो लास्ट दो बचे थे यहाँ पर देख सकते हैं टनल सोल्यूशन है, ये भी सारे प्रॉफिट दे चुके हैं, लगभग दो सौ, तीन सौ, चार चार सौ परसेंट का यहाँ पर जो है रिटर्न निकालने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इसके किसी कॉम्पिटिटर ने लॉस नहीं दिया, इतना है। अब कंपनी का हम प्रॉफिट एंड लॉस देखने की कोशिश करेंगे तो 2018 से 2020 तक देखेंगे, लगभग देखो पिछले चार पाँच साल का आपको डेटा देखना चाहिए, ये प्रॉफिट है। अभी देखोगे कंपनी के पास लगभग जो है 2018 में 82 करोड़ का प्रॉफिट था, 2019 में 90 करोड़ का हो गया और 2020 में 78 करोड़ का, मतलब मुनाफा थोड़ा घट गया था। लेकिन फिर अगर हम देखते हैं 2020 में तो लगभग 114 करोड़ के आसपास है, मतलब कंपनी ने कंटिन्यू अपना जो है प्रॉफिट बढ़ाया। हालांकि 2020 में ये जो आपको प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, आपको पता होगा कि कोविड की वजह से लगभग सारे अच्छे अच्छे कंपनी नुकसान में चल रहे थे उस वक्त। तो कंपनी का नाम देख लो, Sasken Technologies. ये कंपनी के बारे में हो सकता है कि आप लोगों ने पहले भी सुना होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने और भी बहुत सारे वीडियो बना चुके हैं, तो आप लोगों ने भी इसके बारे में जाना होगा। Sasken Technologies बिल्कुल debt free tech, debt free company है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल एकदम गजब की कंपनी है। प्रमोटर्स के पास भी काफ़ी अच्छा, हालांकि डोमेस्टिक वालों या फॉरेन वालों ने ट्वेंटी परसेंट माल उठा रखा है। लंबे समय में ये स्टॉक अगर देखोगे तो लगभग कभी कभी तो गिरावट भी देखने को मिलती है, लेकिन फाइनली स्टॉक जो है केवल हाई पे हाई जाने की कोशिश कर रहा है। तो मैं आपको बोलूँगा डेट फ्री बिंदास कंपनी, लगभग पंद्रह सौ का लेवल तो आप लेके चल ही सकते हो, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ आराम से प्रॉफिट आप चाहो तो फिर बुक करके निकाल सकते हो। देखो ज़रूरी नहीं है, मैं समझ लो एक एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये स्टॉक मार्केट है तो ज़रूरी नहीं है कि वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड को एकदम एग्जैक्ट टच करेगा, हो सकता है कि मतलब दस बीस रुपये ऊपर नीचे भी हो जाए, समझ रहे हो ना, लेकिन प्रॉफिट देते हुए तो नजर आएगा आपको। इतना आप सोच सकते हो, समझ सकते हो, नोटिस कर सकते हो, पेपर ट्रेडिंग कर सकते हो, जो भी आपकी इच्छा आप कर सकते हो आप अपने हिसाब से। हालांकि सारे स्टॉक्स अच्छे दे रहे हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि आप अपना एक स्टॉप लॉस लगा ले तो ज़्यादा बेटर होगा। मतलब स्टॉप लॉस लगा लोगे ना तो भाई टेंशन होगा ही नहीं, है कि नहीं है। अब बिना देखो भाई आपके पास कितना कैपेसिटी है लॉस बेयर करने का, ये भी तो आपको पता होना चाहिए ना, है कि नहीं है, कि अगर मैं सौ रुपया कमाता हूँ तो इसके लिए मैं कितना रिस्क ले सकता हूँ, दस रुपये का रिस्क मैं उठा सकता हूँ, ये आपको पता होना चाहिए, याद रखो। एकदम बिल्कुल बिंदास कंपनी अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए भी रखना चाहते हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, बाकी आपकी मर्जी रहेगी। स्मॉल कैप काफ़ी अच्छे स्टॉक जो है आपको मुनाफा निकालते हुए नजर आ रहा है। मैं आपको बोलूँगा एक बार आप देख लो तो ज़्यादा बेटर देखने को रहेगा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो, अपने डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो एंजल में ओपन कर सकते हो। नंबर वन स्टॉक ब्रोकर्स आपको देखने को मिला, N S C, B S C, mutual fund सभी कुछ आपको देखने को मिलता है, कोई टेंशन की बात नहीं है। और जो चार्जेस वगैरह है भाई, डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री में है, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह देखने को मिलता है। और यहाँ पर ना एक आपको ये बताया जाता है, अब देखो एंजल बहुत बड़ी कंपनी बन चुकी है भाई, ये एंजल वन हो चुका है, पहले एंजल था अब एंजल वन बन चुका है। तो मैं आपको बोलूँगा ऐसी जगह डीमेट अकाउंट ओपन करो जहाँ पर आप लाइफ टाइम काम कर पाए, कोई टेंशन की बात नहीं है। और एक वॉच लिस्ट बना के बताया जाता है जहाँ बताते हैं short term, long term, intraday, future option, Nifty, bank Nifty, सारी चीज़ आपको बताई जाती है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।